जबलपुर के तहसील पाटन के गाड़ा-घाट गाओं में जमीनी विवात को लेका दो पक्षों में कूनी संघर्ष हो गया जिसमें एक पक्ष ने दूसरे पक्ष पर घातक हत्यारों से हमला किया जिसमें शेक महर्रम और उनकी पत्नी रज्जोबाई गंभी रूप से घायल हो गई घायलों को इलाज के लिए पार्टन अस्पताल ले जाए गया लेकिन हालत गंभीर होने पर जबलपुर रफर कर दिया गया यहाँ उनके लिए जलू ने ग्याद ने और अच्छाई झो लोग और रहें उनका नाम हंग को याद नहीं है उनने बहुत मारा है और वह कंपी किसानी पैसे अच्छा तेक्यों कर रहें जी क्या कर रहे हैं और पहली से शेतानी जहिए और पहली समय पापा रबूट डाले अच्छा अजाद ने मारा और रहीष ने आसिक ने और एक खेती खेती पर खेती की बबाद प्या होई गाड़ा घाड़ा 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 फाना पाटन साट आड़ साथ आड़ जने हैं फरसा से और बल्लम से कल डायल हंडेट थाना पाटन पर एक सूचना आई थी कि गाड़ा घाट में दो लोग घायल पड़े हैं जब मौके पर पुलिस पहुंची तो वहां राजबी और उसका पती पड़ा था राजबी ने बताया कि जमिनी विवात को लेकर जलील आजाद और सुकरदीन नाम के व पका कुलहाडी और पाइप से उन पर हमला कर दिया जिससे वह घायल हो गया और वह इलाज के लिए वह मेटिकल में भरती हैं जानलेवा हमले हमला करने के कारण धारा एक सुन नौ भारती नियाय सहीता का अपराद थाना पाटने में दर्च कर लिया गया है और आरोपियों क कि पतार सी की जा